साथियों नमस्कार। UP Lekhpal 8500 पोस्ट, जिसके बारे में आप लोगों को पहले भी मैंने इन्फॉर्मेशन दी थी कि भाई 2021 से ये डाटा खंगाला जा रहा है कि 2021 से और 25 के बीच कितने जो lekhpal हैं वो सेवानिवृत्त होंगे, कितने का प्रमोशन कानूनगो के पद पे हो जाएगा। तो ये सारी डिटेल निकाली जा रही है कि lekhpal के आखिर कितने पद खाली हो जाएँगे। तो एक आकलन के अनुसार ये डाटा निकल के आया कि लगभग 8500 पद रिक्त हो जाएँगे। और अभी कुछ समय पहले आपने सुना होगा कि लगभग 8085 पोस्ट की एक भर्ती ऑलरेडी इन्होंने संपन्न कराई है। तो ये भर्ती साल 2023 के पैट स्कोर कार्ड पे आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी, क्योंकि साल 2024 में पैट स्कोर कार्ड रिलीज ही नहीं किया गया है, जारी ही नहीं किया गया है, क्योंकि एग्जाम ही नहीं हुआ, स्कोर कार्ड तो तब आएगा। UPSSSC 2023 में पैट के अंतिम एग्जाम को करा पाई थी, उसके बाद में साल 2024 में पैट का कोई एग्जाम नहीं हुआ। तो 23 के आधार पर ही जो lekhpal की भर्ती है जो आएगी उसे कराया जाएगा, और 2022 के आधार पर कराई गई थी पिछली भर्ती। इसमें कट ऑफ कितना जा सकता है, देखिए सबसे पहले कट ऑफ के बारे में बता देता हूं, फिर ये कोशिश करूँगा बताने की कि भी कब तक आ जाएगी। अभी डाटा खंगाला जा रहा है, अभी समय लगेगा इस भर्ती को आने में, तो इसलिए मैंने आप लोगों से कुछ और बोला था। देखिए उससे पहले कट ऑफ आपको बताता हूँ। लगभग अगर आपके 30 नंबर बैठ रहे हैं पैट स्कोर कार्ड 2023 के अनुसार, तो आप लोग निश्चित तौर पर मेंस एग्जाम के लिए बुलाए जाने हो, निश्चित तौर पर जाओगे। अगर आपके 30 नंबर, एक आध नंबर कम भी है, ऊपर है तो बल्ले बल्ले ही है, अगर नीचे भी है ना एक दो नंबर तो भी पूरे चांस हैं, यहाँ तक कि 28 नंबर तक वाले के पूरे चांस हैं कि भाई इसे भी मेंस एग्जाम देने के लिए बुला लिया जाए। इसमें ट्वेल्थ पास मांगा जाता है, ट्रिपल सी की कोई योग्यता नहीं थी, क्योंकि पिछली भर्ती विदाउट ट्रिपल सी हुई थी, तो अब की भर्ती भी विदाउट ट्रिपल सी ही होगी। ऐसा नहीं है कि पिछली भर्ती ट्रिपल सी से हो गई थी, नहीं, पिछली भर्ती भी विदाउट ट्रिपल सी थी और ये भी विदाउट ट्रिपल सी होगी। ट्रिपल सी इसमें कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है ना। इसमें हाइट, चेस्ट ये मानक बिल्कुल भी आधार नहीं माने गए हैं। बस फिजिकली रूप से आप लोग फिट होने चाहिए, मेंटली रूप से आप लोग फिट होने चाहिए, है ना। आपको कहीं कोई शरीर में विकार वगैरह ना हो, आपकी हाइट कम भी है चलेगा। इसमें ये नहीं यूपी पुलिस या दिल्ली पुलिस इनकी तरह मतलब आप लोगों से हाइट मांगी जाएगी, ऐसी हाइट नहीं मांगी जाती है इसमें। तो कट ऑफ का मैंने बता दिया आप लोगों को, ये कब तक आएगी। देखिए साल 2024 में शायद मे भी ये पॉसिबल है कि ये भर्ती आपको देखने के लिए मिल जाएगी। साल 2024 दिसंबर तक ये भर्ती, दिसंबर के अंत तक आपको देखने के लिए पूरी तरीके से उम्मीद है कि मिल सकती है। कट ऑफ का भी मैंने आप लोगों को बता दिया, जिनके 30 के आसपास है वो इस एग्जाम की तैयारी कर लें। दूसरा चीज़ मैंने ये बताया था कि ये भर्ती ओपन आनी चाहिए, ना कि पैट स्कोर कार्ड 2023 पे आनी चाहिए, क्योंकि देखिए इसके पक्ष में बिल्कुल नहीं है कि पैट 2023 के स्कोर कार्ड पर ही आए। क्यों? क्योंकि वो पुराना हो गया। और देखिए अगर आपके 30 भी है ना, या फिर 28 भी है, 25 भी है, आप लोग सस्पेंस में हो।
क्योंकि वो पेपर ही इतना हार्ड बनाया था इन लोगों ने 2023 पैट वाला। और दूसरी चीज़, एक साल के लिए वो स्कोर कार्ड वैलिड रहता है। अक्टूबर में एग्जाम कराया, अक्टूबर से अक्टूबर में वो कहानी उसकी ख़त्म हो गई। अगर ये भर्ती आपको करानी है तो आप ट्वेल्थ पास, अगर आपने योग्यता ट्वेल्थ पास मांगी है तो ट्वेल्थ पास वालों को सबको बैठा लो इसमें, ये हो जाएगा एक अच्छा। या फिर पैट एग्जाम दोबारा से करा लो। ये कहीं ना कहीं देखिए पैट वगैरह ये छलावे वाली बात होती है, क्योंकि एक एग्ज़ाम अगर पैट का ख़राब चला गया तो वो पूरी जितनी पैट स्कोर कार्ड से एक साल में भर्ती कराई जाएंगी वो कैंडिडेट एक भर्ती नहीं देखेगा इसमें। हो सकता है उस दिन उसका दिन ना हो। कैसे एक एग्ज़ाम डिसाइड कर सकता है उसकी आगे की लाइफ। देखिए मैं इस चीज़ के बिल्कुल विरोध में हूँ, पैट ये बंद हो जाना चाहिए, सबको मौका मिलना चाहिए बराबर वाला, ठीक ना। सबको, सबको मौका, सबको बैठाओ। ट्वेल्थ पास योग्यता रखी है तो फिर सबको बैठाओ, एग्ज़ाम कराने की व्यवस्था करो, ठीक ना। एग्ज़ाम कराने की व्यवस्था हम तो करेंगे नहीं, आप बच्चे से पैसे लो एग्ज़ाम कराने के, ज़्यादा चार्ज लगता है तो ज़्यादा चार्ज लो, 400 दे रहा 500 दे रहा, अगर चार्ज ज़्यादा है 700-800 लगेगा वो 700-800 भी देगा। लेकिन एक एग्ज़ाम से कैसे डिसाइड होगा? तो भाई मैंने बताया दिसंबर के अंत तक आने की संभावना है इसकी पूरी पूरी। दूसरा 8500 और इसमें प्लस ही होंगी पोस्ट, घटेंगी नहीं, ठीक है ना। ये स्कोर कार्ड के बारे में बताया, पैट स्कोर आप लोगों का इतना होना चाहिए। इस वीडियो पर आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा क्लिक करिएगा, शेयर करिएगा। Thank you, bye bye, जय हिंद।